राम राम दोस्तों, लीजिए मैं फिर से हाजिर हूँ एक और रेसिपी के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ सर्दियों में खाए जाने वाले शलगम का भरता। शलगम कितने फ़ायदेमंद हैं आप सभी जानते हैं। इनमें नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट्स है, पेट के लिए बहुत अच्छे हैं। तो इसको बनाना तो बहुत ज़रूरी है और बच्चों को खिलाना भी बहुत ज़रूरी है। इस तरह से बनाइए, शायद बच्चे भी खुश होकर खाएं। बहुत टेस्टी बनते हैं। मैंने इसके लिए लिए हैं चार शलगम। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जितने आपको बनाने हों, छः दो। इसका हेड उतार लेंगे हम और पिलर से पील कर लेंगे। नाइफ से भी पील कर सकते हैं आप, जैसे आपको कंफर्टेबल हो। इसे छील लें और छील कर धो लें इनको। इन सभी को मैंने धोकर पोंछ लिया है। अब हम इसको कद्दूकस करेंगे। ग्रेटर की हेल्प से हम इसको ग्रेट कर लेंगे। मैं मोटी साइड से ग्रेट करने वाली हूँ ताकि ये खड़े खड़े से रहें, थोड़े सुंदर लगे, खिले खिली सब्जी बने। आप चाहें तो छोटी साइड से भी ग्रेट कर सकते हैं, पर छोटी साइड से ऐसे खिले खिले से नहीं दिखेंगे। ये मैं आपको दिखाती हूँ छोटी साइड से तो ये बिल्कुल छोटे छोटे से हो जाएंगे और जो हमारा भरता होगा वो थोड़ा मैशी मैशी सा हो जाएगा। तो जिस तरह का टेस्ट आपको पसंद हो आप उस तरह से कर सकते हैं। ये डिफरेंस देख लीजिए, मैं मोटी साइड से ही सारा करने वाली हूँ। ये देखिए हो गया है हमारा सारा। अब हम इसको एक साइड में कर लेते हैं। सारा कद्दूकस से भी अच्छे से उतार कर साफ़ कर लेते हैं, इकट्ठा कर लेते हैं सारा अपना शलगम और हम आगे चलते हैं। अब मैंने थोड़े से मटर लिए हैं जिन्हें मैं बॉईल कर रही हूँ। पैन रख दिया मैंने, पैन में पानी डालकर, और थोड़े से मटर को मैं बॉईल कर रही हूँ। आप ना बॉईल करना चाहें तो आप डायरेक्ट इसको सब्जी में भी बना सकते हैं। आजकल तो सॉफ्ट सॉफ्ट मटर आ रहे हैं, पक जाते हैं। पर मेरे मटर एक दो दिन पहले आए थे तो मुझे लगा पहले ही बॉईल कर लेना चाहिए। अभी मैंने दो तीन बॉयल दे दिए हैं, मटर सॉफ्ट हो गए हैं। मैं इसको हटा रही हूँ और कढ़ाई मैंने रख दी है। कढ़ाई में मैंने देसी घी डाला है। मैं देसी घी में बनाने वाली हूँ, बहुत बढ़िया फ्लेवर देता है। और ये एक बड़े साइज़ का प्याज मैंने चॉप कर लिया है। मैं इसमें एक्स्ट्रा मसाले, कुछ स्पाइसेस वगैरह कुछ भी नहीं डालने वाली हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। मैं सिर्फ एक प्याज काट कर भूनने के लिए रखा है। फ्लेम मीडियम है क्योंकि हमें इसे काला नहीं करना है, सिर्फ ट्रांसलूसेंट करना है, सॉफ्ट करना है और कलर चेंज नहीं करना है हमने इसका। दो तीन मिनट भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक टमाटर बारीक काट कर और हरी मिर्ची अपने टेस्ट के हिसाब से काट कर डाल देंगे। अब हम इसको भी मिक्स करके भूनने के लिए रख देंगे। थोड़ा सा टमाटर सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसे पकाएँगे। ढककर भी पका सकते हैं, खुला भी पका सकते हैं, जैसे आप चाहें। आप चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं, पर मुझे जो इसमें छिलके दिखते हैं ना सब्ज़ी में, उससे इसका कलर इतना प्यारा आता है ना, कलरफुल सी सब्ज़ी लगती है तो बहुत सुंदर लगती है। मैं तो कट करके ही डालने वाली हूँ, आप अपना देख लेना। ये दो तीन मिनट बाद देख लेते हैं, टमाटोज़ हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। और ज़्यादा सॉफ्ट नहीं भी हुए होंगे तो कोई बात नहीं, हमें शलजम के साथ भी तो पकाना है इसको। अभी लग रहा है हमारे सही हो गए हैं जैसा हमें चाहिए है। अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसके अलावा मैंने इसमें कुछ नहीं डाला है, कोई जीरा नहीं डाला है, कोई सूखा धनिया नहीं डाला है, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं डाला है, कोई तेज़ पत्ता नहीं डाला है। बस सिंपल प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, नमक, लाल मिर्च और हल्दी। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक दो मिनट चलाकर हम इसमें अपने कद्दूकस किए हुए शलजम को मिला लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है और शलजम भी अब हम इसमें डाल लेते हैं। आप अगर मटर को कच्चा डालने वाले हैं तो इसी टाइम आप डाल सकते हैं। मैंने क्योंकि थोड़ा सा बॉयल किया है तो मैं थोड़ा सा शलगम को कुक होने के बाद डालूँगी। अब शलगम हम डाल लिए हैं और हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिक्स करके मैं इसमें थोड़ा सा पानी मिलाने वाली हूँ, क्योंकि मैंने जो ग्रेट किए हैं थोड़े ज़्यादा ही मोटे हैं। तो बिल्कुल हमें ऐसा भी नहीं रखना है कि कच्चा कच्चा सा ही रह जाए, हार्ड सा रह जाए। थोड़ा हमें सॉफ्ट तो करना ही है ना कि आराम से खाया जाए। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर कवर करके इसको रख दूँगी तीन चार मिनट के लिए। ये कुक हो जाए अच्छे से। थोड़ा सा ही पानी मिलाया मैंने, बहुत ज़्यादा नहीं मिलाया है। आप देख लें, अगर आपके शलगम ने ज़्यादा पानी छोड़ा है तो ना भी डालें। अब मैंने इसको कवर करके रख दिया है। तीन चार मिनट के बाद मैं इसको चेक कर लूँगी, अच्छे से हिला लूँगी। ये देखिए, अभी इसमें पानी दिख रहा है और ये अच्छी तरह अभी सॉफ्ट भी नहीं हुए हैं।
तो मैं इसको फिर से थोड़ी देर के लिए पका लूँगी, ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। इस स्टेज पर मैं मटर मिला दूँगी। ये मटर भी अगर अच्छे से ना कुक हुए हों तो इसके साथ हो जाएं और इसमें अच्छे से मिक्स भी हो जाए, नमक मिर्च भी चढ़ जाए उन पर भी अच्छे से। अब इसको अच्छे से हिलाकर मैं फिर से ढक कर रख दूँगी। धुआं देखिए कैसे उठ रहा है, जैसे बाहर सर्दी में आजकल कोहरा है उसी तरह से यहाँ पर भी धुआं उठ रहा है। अब इसको मैं फिर से कवर करके रख रही हूँ। तीन चार मिनट के बाद ये अच्छे से पक चुके हैं, सॉफ्ट भी लग रहे हैं मुझे, हो गए हैं और मिक्स भी हो गए हैं अच्छे से। कलर भी बहुत बढ़िया सा आ गया है, पानी भी सूख ही चुका है, थोड़ा बहुत रह गया है, उसे भी हम सुखा लेंगे अच्छे से। और इसमें हम इसे मैं चेक कर रही हूँ कि गल चुका है या नहीं। अभी थोड़ा सा लग रहा है कि अच्छे से नहीं गला है और मैंने दो मिनट ढक कर रखा है। अब ये देखिए, अब ये बिल्कुल तैयार है, ये बिल्कुल पक चुका है। अब हम इसमें हरा धनिया और गरम मसाला मिला लेंगे। गरम मसाला आपने खाना है तो मिलाएं, नहीं तो यहाँ पर आप थोड़ी सी काली मिर्च भी मिला सकते हैं गरम मसाले की जगह। और हरा धनिया तो बनता ही है। हरा धनिया डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, गैस बंद कर देंगे। अब साथ में आप चपाती, परांठा जो भी खाना चाहें उसके साथ खा सकते हैं। और इसका टेस्ट इतना बढ़िया आता है, अगर आपने कभी नहीं बनाई है तो एक बार बनाइएगा ज़रूर, याद करेंगे आप मुझे। बहुत आसान सब्जी है और बहुत tasty. Thanks for watching my dear friends. Thank you so much.